हेलो दोस्तों मेरा नाम है अतुल आज देख रहे हैं रेपिरेंगे रेडिव चैनल आज के इस वीडियो में आप दो चीज़ेंगे एक आडियो सिस्टम की आइसी को कैसे बदलते हैं और दूसरा उसका सही तरीका क्या है वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगरा मेरे चैन काफी पुराना होम थीटर है और काफी अच्छा है यह इसमें एक ब्लूटूथ पैनल भी मैंने लगाया है इसकी वीडियो आपको आई विटर और डेक्स्रेश्टम बॉक्स में मिल जाएगी इसमें आज प्रॉब्लम यह है कि इसके आइसी हैं जो खराब हो चुकी है तो ह यहां पर लगी होती हीट सिंग के पास और अभी मैं आपको दिखा देता हूं तो यहां पर जो यह फर्स्ट नंबर और सेकंड नंबर पीन दिख रहे हैं आपको यह ट्विटर स्पीकर के लिए है और जो लास्ट वाली पीन है वो सब बूफर के लिए है जो हमें बेस निक ही है लेकिन सब बूफर से हमिंग को नौइज आ रहा है तो हम इस आइसी को भी रिप्लेस कर देंगे और यह दो आइसी आखराब हैं ट्विटर स्पीकर के लिए इस वीडियो मैंने आइसी को निकालना नहीं दिखाया है क्योंकि इससे पहले ही मैंने डिसॉल्डरिंग कैसे करते हैं उसकी वीडियो मैंने दाली है तो आप उस वीडियो को देख सकते हैं और यह देखिए यह तीनों आइसी हैं मैं मार्केट से लेके आया हूँ और आइसी लेते जात समय आपको हो सकता है confusion हो जाए क्योंकि टीडिये बीस तीस में दो तरह की आइसी आती है देखिए यहां पर लिखा हुआ है D2030A तो हो सकता है आपके में भी D लिखा हो लेकिन जाओ मार्केट में ले जाए तो वहां पर टीडिये लिखा हो तो TDA और DA की चीज़े confused मत होईएगा आपको A बस देखना है जो लास्ट का डिजिट है वह सेम होना चाहिए चलिए अब हम देखते हैं कि इसका तरीका क्या है I.C. बदलने का तो कई बार होता है कि हम नई I.C. लगाते हैं वो कुछ समय तक चलती है लेकिन फिर से वो जल जाती है उसका रीज़न यह होता है कि इसके पीछे अगर आप I.C. के देखेंगे तो आपको इसका जो बेस दिखेगा वो बिल्कुल पलेन दिखेगा और ये ज बदलते समय हम इस IC में कोई पेस्ट नहीं लगाते हैं हम डिलेट इसको ऐसे अपलाई कर देते हैं यहां पे इसको सोल्डिंग कर देते हैं और जब हम ऑडियो सिस्टम को फुल पे सुनते हैं तो यह बहुत ही ज्यादा हीट जनरेट करती हैं जिसकी बज़े से खराब होती है तो हमें IC बदलते समय एक पेस्ट का यूज करना है उसे थर्मल पेस्ट बोला जाता है तो जब भी आप नई IC लगाएं तो यहां पे थोड़ा सा थर्मल पेस्ट आपको लगा लेना है अभी मैं इस वीडियो में आपको डिटेल में बताऊंगा कि थर्मल पेस्ट को कैसे अ नौलेज लेना है तो इस वीडियो का पूरा देखिएगा तो यह है थर्मल पेस्ट करने का ने का तरीक , हमारी और देल करने का तरीका सब का अलग होसकता है। तो इस खोल को भरने के लिए यहाँ ठर्मल पेश्ट का यूज किया जाता है जिससे कि जो भी हीट है वो पूरी की पूरी उसके फेट सिंग में ट्रांसफर हो सके इसका इस्तमाल जाद तक कंप्योटर में प्रोसेसर और हीट सिंग के बीच में किया जाता है उसके लिए मैंने डीटेल में वीडियो बनाई है तो उसका भी मैं लिंक आई बटन और डिस्कृष्ण बॉक्स में देता हूं जिससे कि आप उस वीडियो को भी देखिएगा तो जो कुछ इस्ति थे में proper सा फिएस थर्मल पेश्प लघाना है बहुत ज्यादा थर्मल पेश्फ का इस्तमाल नहीं करना है और नहीं करना है और बहुत ही कम आपको बस इतना लगाना है कि ये बाहर ज्यादा ना निकल पाए तो दिखिए इसमें कि मैं थोड़ सा इसके चारों तरब में लगा दूंगा लेकिन लगाने का तरीका सब्सक्राइब अलग हो सकता है हो सकता है ज्यादा लगा देंगे तो हीट जो होगे नी पाईगी एक बीच में शील्ड बन जाएगी और कम लगा देंगे तो कोई मतलम नहीं है इसलिए आपक इसे लिए हैं आपके हीश्टिंग और इस आइसी की बीच में बनी रहे हैं इससे जो भी यह ऑडियो इंप्रिफायर आइसी हीट जनरेट करेगी पूरी की पूरी हीट सिंग में ट्रंस्पर हो जाएगी अब एक बहुत बड़ा क्वेश्टन सभी के दिमाग में रहेगा जिन वह अपनी पूरी फुल पावर के साथ काम करती है पूरा एंप्लिफाय करने के लिए आइसी पे लोड पड़ता है जिससे कि आइसी बहुत ही ज़्यादा हीट होती है अब हम इसको लगा रहे है है कि वीडियो को लंबी बनाने का मेरा मकसाद यह है कि अब एक चीज आपको जानने को मिले मैं चाहूं तो दोनों आइसे हैं उनको भी लगाने का मैथट सेम है तो फालतु में समय बरबात करने का कोई मतलब नहीं है तो आप इस को देखी कैसे मैं लगा रहा हूं बाकी की भी आइसी आपको सेम ऐसी लगानी है जब यह इसके पिन इसकी सारी इसके बेस पर आ करना है तो हमें इसका जो इसको लगाना है थान रहतना है इस स्क्रू को टाइट करने के बाद ही हमें सोलडिंग करनी है कि इसे हम टाइट कर लेते हैं और वूंपेटर से लेटेट cinco io यह वोम थेटर से लेटेट कोई भी दिक्कत है तो आप नीचे कॉमेंट करके मुझे बताएं अगर मुझे लगा कि इस पर वीडियो बनाना है तो मैं वीडियो बनाऊंगा इससे पहले भी मैंने एक होम थेटर के ऊपर वीडियो दा लिए जिसमें मैंने उसका ट्रंस्वार बदला था उसे भी आप जाके देख सकते हैं चैनल पे वो मौझूद है वो वीडियो अब देखिए यह पूरी तरह से टाइट से इसको मैंने नट से इसको टाइट कर दिया ह और यह आई से आपको कहां मिलेगी तो इसे आप किसी इलेक्ट्रोनिक्स की शौप पर जाके ले सकते हैं ऑल्लाइन भी उपलब्द है और जो थर्मल पेस्ट है वह भी आपको किसी कंप्यूटर शौप पर मिल जाएगा लेकिन किसी कंप्यूटर हाडवेर की शौप पर कमजोर होती है जिससे की लूस वर्डिंग का प्रॉलम हो जाता है अगर आप पेश्ट के साथ इसको सोल्डिंग करेंगे तो यह बहुत यह अच्छा जौइन बनता है कि फिर लंबे समय तक चलता है और सोल्डिंग की जो टिप है उसे भी हम क्लीन कर लेंगे अब हम इसमें सोल्डिंग करते हैं जो यह आइसी की कीमत है यह आपको मार्कर में 15 से 20 रुपए की मिलेगी और जो थर्मल पेस्ट है वो आपको 5-10 रुपए का मिल जाएगा जगह के हिसाब से रेट जो है वो उपर नीचे हो सकता है जहां मैं रहता हूं रिवा में वहां पे थर्मल पेस 5-10 रुपए का मिलता है और जो आइसी होती हो 20 रुपए के आती है तो दिखिए यह अच्छी तरह से सोल्ड हो चुका है अब हम इसे एक ब्रश की हेल्प से इसको क्लीन करेंगे जिससे की कोई भी शॉर्ट शार्किट बगर रहना हो यहां पर और यह अच्छे से सोल्डर ह हो चुका है बाकी की जो दो आइसी हैं उन्हें भी आप सेम मेटट से ही लगाना है इसलिए मैं उसका वीडियो नहीं बना रहा हूं आगी तो देखिए यह ची तरह से क्लीन हो चुका है कि अब इसकी जो आइसी की लाइफ है वह बहुत ज्यादा मतलब यह लंबे समय तक यह चलेगी अगर आप फुल वॉल्यूम पर भी सुनेंगे तो यह लंबे समय तक यह सी ठीके की खराप नहीं होगी अशा करता हूं कि वीडियो आपको अच्छा लागा होगा कोई दिक्क देखना पसंद है और अगर आपको कुछ आज की इस वीडियो में सीखने को मिला है तो चैनल को सब्सक्राइब जलू करेगा अगर साथी बिल आइकॉन को भी आन कर लिजेगा आज की वीडियो के लिए इतना ही था सुरुच्छी तरहिएगा मिलते हैं अगली वीडियो में innovation राओ कि 10 की था सुरुची तरहिएगा मिलते हैं ओकी तरहिए भी उतना है आज के वीडियो में सीखना करेख का इका लिएू